दोस्तों मान लो आपने एक नॉर्मल घड़ी पहनी हुई है, आपने समय देखा और आपने चलना चालू कर दिया, फिर आपने दौड़ना चालू कर दिया, आप ट्रेन में बैठ गए, ट्रेन फुल स्पीड पे भागी, आप उससे उतरे, आप प्लेन में बैठ गए, प्लेन और भी तेज भागा, वहाँ से उतरकर आप बैठ गए गगनयान में और गगनयान आपको लेकर निकल गया आउटर स्पेस की साइड। आपकी घड़ी में समय बदलता दिखेगा क्या? समय की स्पीड कम ज़्यादा होती हुई दिखेगी? नहीं। लेकिन अगर वहीं मेरे पास हाईली प्रिसाइज एटॉमिक क्लॉक अगर मेरे हाथ में है, जिसकी प्रिसिशन जो है वो है one in ten to the power eighteen, ऐसी एटॉमिक क्लॉक को लेकर अगर मैं चल रहा हूं तो अगर मैं चलता भी हूं तो स्पेशल थ्योरी ऑफ Relativity जो ये कहती है कि आपकी जब स्पीड बदलती है तो थोड़ा सा समय जो है वो डायलेट हो जाता है, वो एटॉमिक क्लॉक उसको भी पकड़ पाएगी। यानी गलती से अगर आप उस एटॉमिक क्लॉक को लेकर लॉन्च व्हीकल में बैठकर, गगनयान में बैठकर एस्ट्रोनॉट के जैसे उड़ जाते हैं, तो आपकी एटॉमिक क्लॉक में अगर एरर का कोई बीप लगा हुआ है तो वो अलार्म बज जाएगी। इतना नहीं है दोस्तों, अगर उस एटॉमिक क्लॉक को लेकर आप सीढ़ियां चढ़कर किसी 20-30 मंजिला बिल्डिंग के ऊपर जाने की कोशिश करोगे तो अब वहां पर डबल प्रॉब्लम हो जाएगी। पहली प्रॉब्लम तो ये है कि आपकी स्पीड है जिसके चलते टाइम डायलेशन हो रहा है। दूसरी प्रॉब्लम ये होगी कि जनरल थ्योरी ऑफ Relativity के हिसाब से जो ग्रेविटी का टाइम पे इंपैक्ट है वो भी वो एटॉमिक क्लॉक पकड़ लेगी। अब सबसे बड़ी बात है दोस्तों कि ये एटॉमिक क्लॉक हम इंसानों ने ही बनाई है, लैब के अंदर ही बन रही है। 10 की पावर 16 में एक का एरर, 10 की पावर 18 में एक का एरर, और अब जो करंट रिसर्च चल रही है वो तो 10 की पावर 21 में एक यूनिट के एरर को भी पकड़ सकती है। इतनी हाईली प्रिसाइज एटॉमिक क्लॉक बनती कैसे है? फिजिक्स के कुछ प्रिंसिपल्स हैं जो उसमें बहुत बड़ा रोड़ा अटकाते हैं, जिसमें से पहला जो है वो Relativity ही हुई हमारी स्पेशल थ्योरी, फिर हो जाती है हमारी जनरल थ्योरी, ग्रेविटी आ जाती है, थोड़ा सा डॉपलर भी बीच में प्रॉब्लम करता है, और सबसे बड़ी प्रॉब्लम होती है हाइजेनबर्ग अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल के कारण। तो दोस्तों आज हम यही समझने वाले हैं कि एटॉमिक क्लॉक काम कैसे करती है, how can they be so precise. दोस्तों इस चैनल पर हमने मेंबरशिप्स ओपन कर दी है, तुम ज्वाइन वाली बटन पे क्लिक कर कर इस चैनल के मेंबर बन सकते हो। तीन अलग-अलग कैटेगरीज हैं, तुम किसी भी कैटेगरी को पिक कर सकते हो और अपना प्यार और सपोर्ट हमें दिखा सकते हो, और हमें आपके प्यार और सपोर्ट की बहुत ज़रूरत है दोस्तों। हाँ, तो एटॉमिक क्लॉक की अपन बात करते हैं। तो दोस्तों बात चालू होती है समय में बहुत पहले से, जब जेम्स क्लर्क मैक्सवेल साहब ने बोला था कि अगर हम समय को डिफाइन करने लग जाएं फ्रीक्वेंसी की मदद से रोशनी की, तो शायद हम बहुत बढ़िया डेफिनेशन दे पाएंगे एक सेकंड के ड्यूरेशन की। अब दोस्तों बात यह है कि जब मैं फंडामेंटल यूनिट्स की बात करता हूं तो फंडामेंटल यूनिट्स के अंदर जो टाइम है, लेंथ है, मास है, मोल है, यानी अमाउंट ऑफ सब्सटेंस है, ल्यूमन है, एम्पियर है, ये जो यूनिट्स हैं, इन यूनिट्स की जब डेफिनेशन दी जाती है तो उसके अंदर जब मैं डिफाइन करता हूँ एक सेकंड को, तो उसको मैं डिफाइन करता हूँ एज सीजियम 133 जो एटम होता है उसके nine billion one ninety two million six thirty one thousand seven hundred and seventy vibrations. ये वाइब्रेशंस जितने समय में होंगे उसको मैं एक सेकंड बोलूँगा। लेकिन अब इसी परिभाषा को मैं उठाता हूं जब मैं डिफाइन करता हूं एम्पियर को। क्यों? क्योंकि एम्पियर डिफाइन होता है टाइम की टर्म्स में, मीटर डिफाइन होता है टाइम की टर्म्स में। एक समय ऐसा भी आ सकता है दोस्तों जहां पर हम मास को एनर्जी की टर्म्स में E equals to M C square से डिफाइन करें और फ्रीक्वेंसी को फाइंड करने के लिए हम समय को यूज करेंगे। इसका मतलब अगर समय की परिभाषा में कुछ भी गड़बड़ हुई, एक सेकंड को जो मैं डिफाइन कर रहा हूं अगर उस डेफिनेशन में कुछ भी गड़बड़ हुई तो काफ़ी फंडामेंटल क्वांटिटीज जो हैं उनके अंदर जो बेसिक यूनिट है उनकी वो डेफिनेशन से बाहर हो जाएंगी। इतना नहीं है दोस्तों, अगर समय को हम सही से मेजर नहीं कर पा रहे तो हमारे पास एक और प्रॉब्लम ही आ जाएगी, जो हमारा gps सिस्टम है जो हमारे को पोजीशनिंग बताता है, चाहे वो gps हो, गैलीलियो हो, बाइडू हो या फिर वो हमारा खुद का नाविक हो, वहाँ पर भी जो सैटेलाइट्स के थ्रू हम एग्जैक्ट पोजीशन ट्रैक करना चाहते हैं वहाँ पर भी एरर आ जाएगा। और वो एरर तो ऐसा है कि अगर आपके समय में वन बिलियनथ का भी डिफरेंस है जो आपने यहाँ मेज़र किया और जो सैटेलाइट ने मेज़र किया, तो कुछ सेंटीमीटर से आप आगे पीछे हो सकते हो। और वन बिलियनथ का एरर कोई बड़ी एरर नहीं है। अगर वो एरर और बढ़ गया तो आपकी अनसर्टेनिटी पोजीशन में जो एरर है वो और बढ़ जाएगा। तो ये एटॉमिक क्लॉक जो बनाई जाती है बनती कैसे? तो देखो दोस्तों, होता क्या है, हम क्लास इलेवेंथ में पढ़ते हैं कि जो इलेक्ट्रॉन्स हैं वो एक एटम के चारों तरफ अलग-अलग एनर्जी लेवल्स में घूमते हैं, और उन एनर्जी लेवल्स में जब इलेक्ट्रॉन का ट्रांजिशन होता है तो वो एक पर्टिकुलर फ्रीक्वेंसी पे रेडिएशन छोड़ते हैं। ये बेसिक एक केमिस्ट्री में हम स्ट्रक्चर ऑफ एटम में ये बात पढ़ते हैं। अगर यहाँ पर अपन थोड़ा सा और गौर करें तो जो इलेक्ट्रॉन होता है वो एटम के अंदर स्पिन भी मैटर करती है उसकी। तो हम जब ऑर्बिटल डायग्राम बनाते हैं तो हम जब इलेक्ट्रॉन को दिखाते हैं तो अप स्पिन या डाउन स्पिन से दिखाते हैं। अब मान लो मेरे पास एक अकेला इलेक्ट्रॉन है और वो न्यूक्लियस के चारों तरफ घूम रहा है, और मैंने उस इलेक्ट्रॉन को कुछ एनर्जी दी जिससे कि वो अगर अभी डाउन स्पिन में है तो वो एनर्जी को लेकर अप स्पिन में हो जाए। अब तुम बोलोगे कि ऐसा कर सकते हैं क्या? तो दोस्तों फिजिक्स ये सब अलाउ करता है। हम किसी भी इलेक्ट्रॉन को एनर्जी देके उसकी डाउन स्पिन को अप स्पिन कर सकते हैं, अप स्पिन को डाउन स्पिन कर सकते हैं। इसको हम हाइपर फाइन स्ट्रक्चर कहते हैं।
तो जब ये बात रिसर्चर्स को पता चली, साइंटिस्ट को, फिजिसिस्ट को पता चली कि ऐसा किया जा सकता है, तो उनने कोशिश करी। और जब उनने कोशिश करी ये सब करने की, तो वहाँ पर दे फाउंड आउट कि अगर मैं सीजियम 133 को लेता हूँ, अब सीजियम को ही क्यों लेते हैं भाई, आप हाइड्रोजन ले लेते, सोडियम ले लेते, नाइट्रोजन ले लेते, खूब सारे हैं ना। हमने सीजियम को इसलिए लिया क्योंकि सीजियम जो है वो थोड़ा भारी है, इसलिए वो जब मूव करेगा खुद सीजियम तो उसकी स्पीड कम होगी। जो सीजियम का न्यूक्लियस है और जो आउटर मोस्ट इलेक्ट्रॉन है सीजियम का, उसके अंदर जो डिस्टेंस है वो काफ़ी ज़्यादा है, तो हमारे पास मेजरमेंट के लिए पैरामीटर्स थोड़े बढ़ जाते हैं। लेकिन सबसे बड़ी बात यह भी थी कि सीजियम एक कॉम्प्रोमाइज़ था। क्यों? क्योंकि जब ये रिसर्च करी गई थी उस वक्त जो लिमिटेशन थी काउंटर की कि आप एक सेकंड में कितना फास्ट काउंट कर सकते हो, कितनी यूनिट तक काउंट कर सकते हो, तो वहाँ पर सीजियम जो फ्रीक्वेंसी हमें दे रहा था वहाँ तक ही काउंट हो पा रहा था। अब बात यह आती है फ्रीक्वेंसी कैसे दे रहा था सीजियम। तो दोस्तों करा क्या जाता है एटॉमिक क्लॉक में, अब समझते हैं इसका बेसिक ढांचा। तो एटॉमिक क्लॉक के अंदर दोस्तों मान लो हमारे पास जो सीजियम की स्टैंडर्ड एटॉमिक क्लॉक है, तो सीजियम एटम को लिया जाता है और उसको एटम की फॉर्म में, मतलब सीजियम लिया मैंने, सॉलिड फॉर्म में है, उसको गर्म करा गया, गर्म करा गया और वो एटम की फॉर्म में, एटम की फॉर्म में वेपर की फॉर्म में आ गया। ठीक है, अब जब वो वेपर की फॉर्म में आ गया तो उस सीजियम को हम एक कैविटी से पास करते हैं। जब उस कैविटी से सीजियम पास होता है तो उस कैविटी के अंदर हम माइक्रोवेव्स मार रहे होते हैं। वो जो माइक्रोवेव्स हैं उनके पास एनर्जी है, माइक्रोवेव रेडिएशन, रेडिएशन में एनर्जी है। वो जो एनर्जी है जब वो सीजियम के एटम से एनर्जी टकराती है तो सीजियम के अंदर जो इलेक्ट्रॉन है, जो आखिरी इलेक्ट्रॉन है, जो एक अकेला इलेक्ट्रॉन आउटर मोस्ट शेल में बाहर घूम रहा है और न्यूक्लियस से जो बंधा हुआ है, उस एटम के अंदर कुछ बदलाव होते हैं। कैसे बदलाव? तो जब एटम को हम देखते हैं तो कभी-कभी हम फिजिक्स के अंदर एटम को मैग्नेट के जैसे भी रिप्रेजेंट कर सकते हैं। तो मान लो कि मैं एटम को रिप्रेजेंट करता हूं एक मैग्नेट के जैसे और मैग्नेट का टिप मैं ऊपर की साइड लेता हूं। जब मैं एनर्जी डालूँगा माइक्रोवेव कैविटी के अंदर तो वो एनर्जी क्या करेगी, इस इलेक्ट्रॉन से जब वो इंटरेक्ट करेगी तो इस इलेक्ट्रॉन को वो अपनी एनर्जी एक्स्ट्रा देगी। उसके चलते ये जो इलेक्ट्रॉन है हो सकता है कि ये घूमकर उल्टा हो जाए, यानी मैं इसकी स्पिन को चेंज कर दूँ। अब जब मैं इसकी स्पिन को चेंज कर दूँगा तो अब इसका नेचर बाकी उन सभी एटम से अलग हो गया जिन एटम में ये इलेक्ट्रॉन अप स्पिन में था। यानी मैंने सीजियम के अंदर ही उसके एटम्स को, यानी वो जो वेपर है जिसमें खूब सारे सीजियम के एटम हैं, उसके अंदर ही कुछ एटम्स को मैंने बाकी एटम्स से अलग कर दिया है इन टर्म्स ऑफ इलेक्ट्रॉन की स्पिन। यानी कुछ में इलेक्ट्रॉन्स की स्पिन ऊपर की साइड है और कुछ में इलेक्ट्रॉन्स की स्पिन नीचे की साइड है। अब मैं इन ऊपर और नीचे की साइड के जो स्पिन वाले इलेक्ट्रॉन्स वाले जो एटम हैं इनको अलग कर लेता हूं और मैं सारे नीचे के स्पिन वाले इलेक्ट्रॉन्स को, एटम्स को एक साथ ले लेता हूं। अब ये जो सारे नीचे के स्पिन वाले एटम्स हैं, इन सब एटम्स के अंदर ये इलेक्ट्रॉन इस स्टेट में रुकेगा नहीं, क्योंकि ये तो मैंने जबरदस्ती इसको इस स्टेट में भेजा है। तो होगा क्या, ये वापस अपनी स्टेबल स्टेट में आना चाहेगा। जब ये वापस अपनी स्टेबल स्टेट में आना चाहेगा तो इसने जितनी एनर्जी पकड़ी थी ये वो एनर्जी छोड़ देगा, और जब ये वो एनर्जी छोड़ेगा और मैं उस एनर्जी को डिटेक्ट करूंगा तो वो जो नंबर मुझे मिलता है वो मिलता है मुझे nine one nine two six three one seven seven zero transitions per second, यानी these many hertz. और ये बन गई डेफिनेशन एक सेकंड की। तो मैंने एक सेकंड को डिफाइन करा एज कि जब मैं सीजियम 133 को वेपर फॉर्म में लेता हूं, एक कैविटी के थ्रू पास करता हूं, उसके अंदर माइक्रोवेव रेडिएशन डालता हूं, तो वहां पर इलेक्ट्रॉन जो है मैं उसकी स्पिन को, यानी इलेक्ट्रॉन अगर यूं घूम रहा था मैं उसकी स्पिन को उल्टा कर देता हूं और वो यूं घूमने लग जाता है। और थोड़ी देर बाद, क्योंकि ये उसकी फेवरेबल सिचुएशन नहीं है, थोड़ी देर बाद वो वापस अपनी इनिशियल पोजीशन में जब आना चाहेगा तो उसने जितनी एनर्जी खाई है वो उतनी एनर्जी छोड़ देगा। ठीक है, अब यहाँ पे प्रॉब्लम ये थी कि सीजियम जो है जब वो ये सारा प्रोसेस हो रहा है तो काफ़ी तेज़ भाग रहा है। अब वो इतनी तेज़ भाग रहा है तो उसके चलते हमारे पास कैलकुलेशंस करने का जो समय है वो कम पड़ गया। क्यों? क्योंकि जब सीजियम भागेगा तो हम उसके ऊपर माइक्रोवेव कैविटी के अंदर जब रेडिएशन मारेंगे तो वो सफिशिएंट टाइम के लिए भी तो हमें मिले, लेकिन अगर वो क्रॉस ही करके भाग गया तो पता चला सारे सीजियम एटम इंटरेक्ट ही नहीं कर पाए, तो हमारे पास रीडिंग कम आ रही है जितनी हमें चाहिए थी। पहली प्रॉब्लम। दूसरी प्रॉब्लम, सीजियम अगर काफ़ी तेज़ भागेगा तो ये भी हम फिजिक्स में पढ़ते हैं कि अगर हम किसी स्पीड से भाग रहे हैं तो आती हुई फ्रीक्वेंसी हमें एक्चुअल से ज़्यादा दिखती है, और अगर हम दूसरे डायरेक्शन में भाग रहे हैं तो आती हुई फ्रीक्वेंसी हमें एक्चुअल से कम दिखती है, जिसको हम डॉपलर शिफ्ट कहते हैं। इसका मतलब ये है कि हम जिस माइक्रोवेव को उस पर्टिकुलर एटम पे मारने की कोशिश कर रहे हैं जिससे कि इलेक्ट्रॉन जो है वो ऊपर से नीचे की स्पिन में हो जाए, वहां पर प्रॉब्लम ये आएगी कि कुछ इलेक्ट्रॉन्स को तो वो आती हुई एनर्जी जितनी चाहिए उससे ज़्यादा दिखेगी और कुछ को वो एनर्जी आती हुई एनर्जी से कम दिखेगी। यानी फिर से फेवरेबल सिचुएशन नहीं है, क्योंकि हमें एग्जैक्टली उतनी ही एनर्जी देनी पड़ेगी जितनी उसको चाहिए, नहीं तो काम नहीं बनेगा। अब इन प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने के लिए हम एक अप्रोच लगाते हैं और उस अप्रोच का नाम है फाउंटेन सेटअप। करा क्या जाता है दोस्तों, पहले सीजियम को गर्म करके एटम के लेवल पे ले आया जाता है, फिर लेजर को यूज करके, 6 लेजर्स को यूज करके टेम्परेचर को एकदम कम करके 2 माइक्रो केल्विन तक ले आते हैं, यानी 0 डिग्री के बहुत नजदीक, 0 केल्विन के बहुत नजदीक, 0 केल्विन के इतना नजदीक ले आते हैं कि हम ये मान सकते हैं कि अब जो सीजियम एटम है वो ऑलमोस्ट एक अपनी जगह पे रुक गया है। फिर उस सीजियम एटम को लेजर की मदद से ही ऊपर उछाला जाता है। अब जब वो ऊपर जाता है तो इसलिए उसका नाम कह दिया फाउंटेन सेटअप। वो ऊपर जाता है तब उसके वो माइक्रोवेव जो कैविटी है वो उसके अंदर ऊपर जाता है, तो माइक्रोवेव उसके ऊपर हिट करते रहते हैं। जब वो माइक्रोवेव उस पर हम हिट करते हैं और वो ऊपर जाता है, फिर जब वो वापस नीचे आता है तो इस ड्यूरेशन में कुछ इलेक्ट्रॉन्स जो हाई एनर्जी स्टेट में चले गए हैं, जिनकी स्पिन चेंज हो गई है, वो वापस अपनी जब इनिशियल सिचुएशन में आना चाहेंगे तो वो एनर्जी छोड़ेंगे। अब जो वो एनर्जी वो छोड़ेंगे उस रेडिएशन को मैं पकड़कर चेक कर लूंगा कि उसकी वैल्यू कितनी आ रही है, और अब मैं और प्रिसाइसली डिफाइन कर पाता हूं एक सेकंड को। क्यों? क्योंकि फ्रीक्वेंसी की डेफिनेशन जो होती है वो होती है नंबर ऑफ ऑसिलेशंस पर सेकंड, और नंबर ऑफ ऑसिलेशंस पर सेकंड जब मुझे मिल रहे थे 9 1 9 2 6 3 1 7 7 0, तो ये जो नंबर है, ये जो हाइपर फाइन ट्रांजिशन का नंबर हमें मिलता है, ये सीजियम के लिए फिक्स है। चाहे उस सीजियम को मैं इंडिया में बनाऊं या उस एक्सपेरिमेंट को मैं अमेरिका में करूं या उस एक्सपेरिमेंट को मैं स्पेस में करूं। तो दोस्तों स्पेस में भी इस एक्सपेरिमेंट को किया गया क्योंकि स्पेस में ग्रेविटी का कुछ असर कम हो जाता है ना, क्योंकि वहाँ पे फ्री फॉल है, तो वो और भी बड़ा चैम्बर बना पाए जिसके अंदर वो और भी डिटेल में एनालिसिस को कर पाए, और उनने और बेटर एक्यूरेसी को हासिल किया, जहां पर उनको एक्यूरेसी मिली 10 की पावर 16 रीडिंग में एक एरर। 10 की पावर 16 में एक एरर जो है दोस्तों वो तकरीबन हो जाता है 300-400 मिलियन साल की ड्यूरेशन में एक सेकंड का एरर। अब यहां पर प्रॉब्लम ये आती है कि इतनी प्रिसाइज ATOMIC Clocks को अगर आप यूज करते हो तो how you are going to take care of Heisenberg uncertainty principle. Caesium atom को आप एकदम ठंडा कर दोगे, यानी आपने उसकी स्पीड को, एनर्जी को ऑलमोस्ट किल कर दिया है, तो जब आप उसकी स्पीड को किल कर दोगे तो उसकी जो अनसर्टेनिटी है पोजीशन में वो तो बहुत ज़्यादा हो जाएगी, और सीजियम एटम की अनसर्टेनिटी इन द पोजीशन इतनी ज़्यादा हो जाती है कि सीजियम एटम एक वेव के जैसे दिखने लग जाता है।
और उस वेव के जैसे सीजियम एटम के अंदर दूसरे सीजियम एटम के साथ जो कोलिजन्स हैं वो बढ़ जाते हैं। यहाँ पर हमें फ़ायदा मिलता है अगर हम रुबिडियम को यूज़ करते हैं, क्योंकि रुबिडियम जो है वो सीजियम के मुकाबले उस वेव वाला जो उसका एक्सपेंशन है वो उससे 50 गुना छोटा रहता है, जहाँ पर हम जिसको कहते हैं कोल्ड कोलिजन वो रोक पाते हैं। कोल्ड कोलिजन का मतलब ये है दोस्तों कि जब किसी एटम को बहुत ठंडा कर दिया जाए, वर्नर हाइजेनबर्ग का अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल ये कहता है कि अगर आप उसकी स्पीड को एकदम जीरो कर दोगे, यानी आप परफेक्टली किसी भी एलिमेंट की या एटम की या पार्टिकल की स्पीड पकड़ पा रहे हो क्वांटम लेवल पे, तो उसकी पोजीशन की अनसर्टेनिटी बहुत ज़्यादा हो जाती है। लेकिन अब यहाँ पर जब सीजियम को ठंडा करा गया तो उसकी पोजीशन की अनसर्टेनिटी इतनी बढ़ गई कि एक सीजियम एटम दूसरे सीजियम एटम से टकराने के चांसेस में बढ़ जाता है। लेकिन अब बात आती है रिलेटिविस्टिक अप्रोचेस की, क्योंकि जब आप बहुत तेज़ भाग रहे हैं तो क्या होगा, चलो उसको कंट्रोल करने के लिए हमने उसको ठंडा कर दिया, उसकी स्पीड कम कर दी। तो अब ये जो प्रिसाइज ATOMIC Clocks बनती है दोस्तों, ये इतनी प्रिसाइज हो जाती हैं कि अगर आप जस्ट ज़मीन से अगर 10-20 सेंटीमीटर भी ऊपर उठा देते हैं उस एटॉमिक क्लॉक को, तो उसके अंदर जो टाइम का डिफरेंस है because of the difference of gravity वो ऑब्जर्वेबल आ जाता है, वो वो पकड़ पाती हैं। सो दोस्तों, अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करना, कमेंट सेक्शन में जरूर बताना कैसा लगा। मिलेंगे अगले वीडियो में, और सोशल मीडिया पर अगर अभी तक फॉलो नहीं किया है तो सारे लिंक तुमको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। तो मिलेंगे अगले वीडियो में दोस्तों, तब तक के लिए जय हिंद।